हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Active Academy की ऑनलाइन दुनिया में आपका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। सो, हमारी ये क्लासेस चल रही थी, वो साइंस की क्लासेस चल रही थी, जिसमें हम Digestive System को पढ़ रहे थे और उसी कंटेंट को आगे फॉरवर्ड करते हुए हम बिना कोई टाइम वेस्ट करते चलते हैं सीधे कंटेंट के ऊपर। तो कहते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो लास्ट जो हमने आपको दो क्वेश्चन दिए थे गाइज, क्वेश्चन था एक तो कि टाइलिन जो एंजाइम है वो क्या कार्य करता है और लाइसोजाइम है वो क्या कार्य करता है। तो फटाफट इसको कमेंट में आप, जिसने लास्ट वीडियो में कमेंट नहीं किया था वो इस वीडियो में अपना कमेंट कर देंगे, टाइलिन का वर्क क्या है और लाइसोजाइम का वर्क क्या है। और बिना टाइम वेस्ट करते हुए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो टाइलिन एंजाइम के क्या कार्य होते हैं। टाइलिन एंजाइम जो हमारे खाने में जो भी स्टार्च होता है, टाइलिन एक्चुअल में होता क्या है, लार के अंदर होता है, और ये क्या करता है, जो खाने में स्टार्च है ना उसको माल्टोज शर्करा में कन्वर्ट करता है। किसमें कन्वर्ट करता है, माल्टोज शर्करा में। और माल्टोज शर्करा आगे जाके ग्लूकोज शर्करा में किसमें हो जाती है, चेंज, ग्लूकोज के अंदर चेंज हो जाती है। और ग्लूकोज का हमने फॉर्मूला आपको बता दिया था, C six H twelve O six, ये ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है। सो, दोस्तों नेक्स्ट कंटेंट में आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जठर रस में कौन से एंजाइम का स्राव होता है। तो जठर रस जो होता है वो हमारे आमाशय के अंदर पाया जाता है और उसके अंदर जो स्राव होता है वो किस किस का होता है। तो जठर रस होता है पेप्सिन एंजाइम, उसके साथ साथ रेनिन एंजाइम और म्यूसिन नामक एंजाइम, तीनों का ही क्या करता है, स्राव करता है। तो पेप्सिन और रेनिन है, ये दोनों ही प्रोटीन digestive जूस हैं, यानी प्रोटीन को पाचन करने वाले एंजाइम हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, आपको ये पिक्चर दिख रही होगी। सो, इस पिक्चर में हम आपको बताएं, यस, इस पिक्चर में क्या क्या रखा है कि सिंपलर जो प्रोटीन होता है उसका जो डाइजेशन होता है वो किसमें होता है, अमीनो एसिड में हो जाता है। माल्टोज होता है वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है। और फैट जो होता है, फैट कन्वर्ट होता है ग्लिसरॉल और फैटी एसिड में। जो digestive जूस हैं वो स्मॉल इंटेस्टाइन में कंप्लीट डाइजेशन करने का काम करते हैं। जैसे कि यहाँ पे जो बाइल जूस आता है, बाइल जूस यानी कि पित्तरस जिसको बोलते हैं, वो हमारे लीवर से सेक्रेट होता है। लीवर हमारा कौन सा होता है, ये वाला पार्ट जो है ना वो लीवर का है। तो ये वाला जो पार्ट दिख रहा होगा ये क्या है, लीवर का पार्ट है। और लीवर को क्या कहते हैं, ये लीवर जो होता है ये पित्तरस को स्रावित करने वाला होता है। किसको स्रावित करने वाला होता है, पित्तरस को। लीवर को यकृत भी बोला जाता है। और ये किसको स्रावित करता है, बाइल जूस को, यानी कि पित्तरस को स्रावित करता है। और ये पित्ताशय है, पित्ताशय के अंदर पित्तरस क्या होता है, एकत्रित होता रहता है, ठीक है। और पित्तरस उसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में आपको ये ट्यूब दिख रही होगी, इस ट्यूब के सहारे जैसे आमाशय से खाना स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है तो उसमें उसको छोड़ दिया जाता है, कि इसको पित्तरस को खाने के साथ मिला दिया जाता है। उसके बाद का बात करते हैं पैनक्रियाटिक जूस की, ये कहाँ से रिलीज होता है। ये आपको जो पिक्चर दिख रही होगी, आ, कलर चेंज कर देता हूँ, ये आपको जो पिक्चर दिख रही होगी, यस, ये जो पिक्चर दिख रही है दोस्तों ये है आपका पैनक्रियाज, पैनक्रियाज, ठीक है। और इसके जो स्रावित होने वाला होता है इसको हिंदी में बोलते हैं अग्नाशय, ठीक है। और इससे जो स्रावित होते हैं वो होते हैं अग्नाशयी रस, अग्नाशयी रस। ये हार्मोन बैलेंस करने का भी कार्य करता है, अग्नाशय जो होता है हार्मोन बैलेंस करने का भी कार्य करता है और पाचक रस स्रावित करने का भी कार्य करता है। तो जो पैनक्रियाटिक होता है यानी कि अग्नाशय होता है उससे जो स्रावित होता है, उससे स्रावित होता है एक तो कार्बोहाइड्रेज, एक होता है प्रोटीज एंजाइम और एक होता है लाइपेज एंजाइम, ठीक है। और ये तीनों ही डाइजेशन करने के काम आते हैं। नेक्स्ट आता है ये जो हमारी है वो जो आपको दिख रही होगी ये वाली पिक्चर, ये है हमारी छोटी आंत यानी स्मॉल इंटेस्टाइन। और ये क्या करती है, इसके अंदर जो होते हैं वो ग्लूकोज को पाचन पचाने वाले एंजाइम यानी कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीज और लाइपेज, ये तीन प्रकार के एंजाइम होते हैं। और जो क्या करते हैं ग्लूकोज को यानी कि जो शर्करा होती है उसको ग्लूकोज में तोड़ने का काम करते हैं। That's it. So move करते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट कह रहा है, नेक्स्ट कह रहा है कि पेप्सिन एंजाइम जो है, पेप्सिन एंजाइम को देखते हैं क्या करता है। पेप्सिन जो एंजाइम होता है वो अगर सॉरी आमाशय से स्रावित होता है और प्रोटीन जो होता है उस प्रोटीन को पहले प्रोटियाज में और प्रोटियाज में तोड़ने के बाद इसको वापस से पेप्टोन में तोड़ देता है। यानी प्रोटीन के जो छोटे टुकड़े होते हैं उनको पेप्टोन बोला जाता है। तो पॉलीपेप्टोन्स में तोड़ देता है, पॉली का मतलब होता है बहुत से पेप्टोन के कणों में तोड़ देता है। उसके बाद बात करते हैं रेनिन एंजाइम। रेनिन एंजाइम क्या होता है, दूध में जो घुली होनी घुली वाली प्रोटीन होती है यानी कैसीन प्रोटीन, हमने लास्ट वीडियो में भी इसका जिक्र किया था। दूध में जो घुलनशील प्रोटीन होती है, दूध में जो घुलनशील प्रोटीन होती है और उस प्रोटीन का जो उस प्रोटीन का जो डाइजेशन करता है उसको किसमें कर देता है, कैल्शियम पैराकैसिनेट में बदल देता है। कैल्शियम जो कैल्शियम पैराकैसिनेट होती है, कैल्शियम पैराकैसिनेट होती है वो इस प्रकार से होती है कि दूध जो है ना वो दही में कन्वर्ट हो जाएगा। एक प्रकार से ये समझ लीजिए जैसे कि दूध होता है ना फट नहीं जाता है। आपने कभी दूध पिया होगा और आपने कभी वॉमिटिंग की है तो दूध आपको ऐसा लगेगा कि छोटा बच्चा जो दूध पी के जो वॉमिटिंग करता है ना तो वो एक फटा फटा सा पदार्थ निकल के आता है। तो वो जो होता है वो प्रोटीन प्रोटीन के अंदर यानी जो दूध में घुली हुई प्रोटीन है कैसिन, उसको रेनिन एंजाइम के क्रिया करने के बाद जो निकलता है ना वो पदार्थ होता है जो दूध को दही में परिवर्तित कर देता है। नेक्स्ट होती है म्यूसिन एंजाइम।
म्यूसिन एंजाइम क्या करता है, जो जठरस में अम्लीय प्रभाव होता है HCl का, हाइड्रोक्लोरिक क्या होता है, अम्ल होता है, तो हाइड्रोक्लोरिक के अम्लीय प्रभाव को कम करने का काम कौन करता है, म्यूसिन एंजाइम करता है। हाइड्रोक्लोरिक प्रभाव जो HCl का अम्लीय प्रभाव उसको कम करता है, रिड्यूस करता है। उसके साथ साथ क्या करता है म्यूसिन, भोजन को चिकना बनाता है, भोजन को चिकना बनाता है जिससे भोजन आगे की ओर गति कर सके। श्लेष्मा झिल्ली के लिए रक्षात्मक आवरण का काम करता है, क्योंकि HCl जो होता है वो एक अम्ल होता है और अम्ल का कार्य होता है कि अग्नाशय की ही दीवारों को नुकसान ना पहुंचा दे। तो श्लेष्मा झिल्ली जो होती है, श्लेष्मा जो होता है उस झिल्ली के लिए रक्षात्मक आवरण का कार्य कौन करता है, म्यूकस करता है, म्यूसिन जिसको बोलते हैं। आमाशय में नेक्स्ट है आपका, आमाशय के अंदर, आमाशय में भोजन के अर्ध तरल स्वरूप को क्या कहते हैं, यानी जब भोजन है ना वो Digestive होते हुए आ रहा है तो आमाशय के अंदर ऐसा हो जाएगा कि वो आधा लिक्विड एक गाढ़ा पदार्थ बन जाता है, ठीक है। तो उस पदार्थ को क्या कहा जाता है, काइम बोला जाता है। क्या बोला जाता है उसको, काइम बोला जाता है। लाइसोजाइम, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइसोजाइम एंजाइम के क्या कार्य होते हैं? तो लाइसोजाइम एंजाइम के जो कार्य होते हैं वो क्या करते हैं, भोजन में जो भी हानिकारक जो बैक्टीरिया होते हैं उनको किल करने का कार्य करते हैं। भोजन के अंदर जो आने वाले बैक्टीरिया होते हैं, जीवाणु होते हैं, उनको किल करने का कार्य कौन करता है, लाइसोजाइम। तो हमने टाइलिन का भी काम बता दिया और लाइसोजाइम का भी काम बता दिया। नेक्स्ट बात करते हैं, लार में उपस्थित कौन सा तत्व जो भोजन को जीवाणुओं को संक्रमण से रोकता है या संक्रमण क्या करता है, जीवाणु को मारने का कार्य करता है। तो ये एंजाइम कौन सा आपका, लाइसोजाइम एंजाइम है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, आमाशय में, आमाशय में भोजन हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl, HCl के साथ मिलकर किस एंजाइम को निष्क्रिय कर देता है? तो आमाशय में जो भोजन के अंदर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो होता है वो क्या करता है, टाइलिन एंजाइम को क्या कर देता है, निष्क्रिय कर देता है। टाइलिन एंजाइम कहां से आता है, लार से आता है। तो टाइलिन एंजाइम के प्रभाव को HCl क्या कर देता है, निष्क्रिय कर देता है। नेक्स्ट बात करते हैं, कौन सा अम्ल भोजन को अम्लीय बना देता है? कौन सा जो अम्ल है वो भोजन को अम्लीय बनाएगा? तो HCl के अलावा ऐसा कोई भी अम्ल नहीं होता है, यानी HCl होता है जो भोजन के साथ मिलकर भोजन को कैसे बना देता है, अम्लीय प्रभाव को पैदा कर देता है। नेक्स्ट आता है, मानव शरीर में प्रोटीन का पाचन किस संग में होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और ये सबसे कंफ्यूज करने वाली बातें होती हैं। कार्बोहाइड्रेट और फैट का जो पाचन होता है ना दोस्तों, वो होता है छोटी आंत के अंदर, लेकिन प्रोटीन का जो पाचन होता है वो आमाशय के अंदर हो जाता है। आमाशय के अंदर प्रोटीन का पाचन होता है। Very very important. Next कह रहा है कि आमाशय से काइम कहाँ पहुंचता है? काइम जो लसलसा पदार्थ था, एक प्रकार से अर्ध द्रव्य पदार्थ है, और ये कहाँ पहुंचेगा? ये पहुंचेगा ग्रहणी में। ग्रहणी के अंदर पहुंचता है। ग्रहणी क्या है? छोटी आंत का अग्र भाग होता है ना, वो ग्रहणी कहलाती है। यहाँ यकृत से स्रावित पित्तरस, यहाँ से जो लीवर से जो पित्तरस आ रहा है, यानी यकृत कहते हैं उसको, यकृत से पित्तरस आ रहा है और वो मिलता है भोजन के अंदर, ग्रहणी के अंदर, जो कि काइम की प्रकृति को किससे, अम्लीय से क्षारीय में बदल देता है।
पित्तरस की जो प्रकृति होती है वो कैसी होती है? क्षारीय होती है। उसका जो पीएच होता है वो सात से ज्यादा होता है और उसकी प्रकृति क्षारीय होती है। जो भोजन आमाशय से आ रहा है वो अम्लीय माध्यम से आ रहा है, तो अम्लीय है और अम्ल से जैसे छोटे आंत में प्रवेश करेगा तुरंत किसमें बदल जाएगा? क्षारीय में। किसके कारण? काइम से में जो पित्तरस है उसके मिलने के कारण। नेक्स्ट कह रहा है पित्तरस से संबंधित तथ्य हैं। तो हमारे पास पित्तरस से संबंधित तथ्य क्या है? पित्तरस एक तो पीले रंग का होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पित्तरस जो होता है वो कैसा होता है? पीले रंग का और क्षारीय द्रव होता है। पीएच बताया अभी अभी सात पॉइंट सात होता है। जल जिसके अंदर पिचासी प्रतिशत होता है। पित्त वर्णक, पित्त वर्णक जो होता है वो बारह परसेंट होता है। पित्त लवण जीरो पॉइंट सात होता है। पित्त वर्णक यानी कि बिलिरुबिन की बात कर रहे हैं। बिलिरुबिन क्या होता है? पित्त वर्णक होता है, पीले रंग का होता है। अगर किसी बच्चे के अंदर या किसी व्यक्ति के अंदर पीलिया रोग हुआ है तो उसकी जो आंखें हैं और जो नाखून वो पीले रंग के होते हैं, तो उसका कारण पित्तरस का बढ़ना होता है। नेक्स्ट बात कर रहे हैं कोलेस्ट्रॉल। कोलेस्ट्रॉल उसके अंदर जीरो पॉइंट दो आठ परसेंट होता है। मध्यम वसाएं जीरो पॉइंट तीन परसेंट होती है। लेसिथम जो होती है जीरो पॉइंट एक पांच प्रतिशत होती है। पित्त में कोई एंजाइम नहीं पाया जाता है, ये भी सबसे इंपॉर्टेंट है। पित्त में किसी भी प्रकार का एंजाइम नहीं पाया जाता है। ये काइम को क्या करेगा? ये काइम को जल से मिलाकर इमल्शन बनाने में सहायता करता है। काइम को जल से साथ जैसे बनेगा इमल्शन बनाएगा, यानी घोल बनाएगा, ठीक है। सो बात करते हैं मनुष्य में प्रतिदिन कितना पित्तरस स्रावित होता है। तो मनुष्य के अंदर, मनुष्य के अंदर प्रतिदिन सात सौ से एक हजार एम एल जो होता है पित्तरस बनता है। आज यह आंत की क्रमानुकुंचन गतियों को बढ़ाता है। आज पित्तरस क्या करता है? छोटी आंत के अंदर जो भोजन होता है, क्योंकि छोटी आंत की आपको पता है लंबाई भी काफी बड़ी थी, छह से सात मीटर थी, तो उसके अंदर जो ये पित्तरस चला जाता है जब भोजन के अंदर, तो भोजन की क्रमानुकुंचन जो गति होती है वो बढ़ जाती है, जिससे भोजन पूरी छोटी आंत में से गति करता हुआ आगे की ओर बढ़ता है। यह वसा के अवशोषण में सहायक होता है। वसा जो होती है, फैट जो होती है, उसके अवशोषण में सहायक होता है कौन? पित्तरस होता है। यह विटामिन के तथा वसाओं में अन्य विटामिनों के अवशोषण में भी सहायक होता है। देखो आपको पता होगा कुछ वसाएं जो होती थी वो कैसी थी, आ, वो होती थी हमारी जल में घुलनशील, सॉरी कुछ विटामिन हमारी जल में घुलनशील होती है और कुछ विटामिन जो हमारी है वो किसमें होती है घुलनशील, आपकी वसा में घुलनशील होती है। इसके लिए एक थोड़ा सा मैं बताना चाहूंगा, गई भैंस पानी में, मैंने एक कोट लिखा है गई भैंस पानी में, यानी बी फोर विटामिन बी और सी फोर विटामिन सी, ये तो है पानी में, पानी में मतलब जल में घुलनशील, और बाकी जो बच गई ना वो सारी वसा में घुलनशील होती हैं। That's it. अब बात करते हैं इसमें ये अनेक उत्सर्जी तथा विषैले पदार्थों तथा धातुओं के उत्सर्जन का कार्य करती हैं। कौन? ये आपका पित्तरस जो होता है, ये बहुत से जो उत्सर्जी पदार्थ होते हैं और बहुत से विषैले पदार्थ होते हैं और जो भी धातुएं जो होती हैं उनके शरीर से बाहर निकालने का कार्य करती है कौन? पित्तरस करता है। That's it. सो बात करते हैं नेक्स्ट कि अग्नाशय जो रस होता है, अग्नाशय रस में कौन कौन से एंजाइम पाए जाते हैं? तो अग्नाशय रस में पाए जाते हैं ट्रिप्सिन, उसके बाद लाइपेज और एमाइलेज। अग्नाशय में ट्रिप्सिन, लाइपेज, एमाइलेज और कार्बोक्सी पेप्टेज और माल्टेज भी पाए जाते हैं, लेकिन इनकी मात्रा कम होती है। बात करते हैं ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन जो क्या काम करता है? प्रोटीन और पेप्टोन को पॉलीपेप्टाइड्स में और एमिनो अम्ल में तोड़ने का कार्य करता है। क्लियर हुई? जो प्रोटीन था वो पेप्टोन्स में और प्रोटीन और पेप्टोन को पॉलीपेप्टाइड्स में और अमीनो एसिड में तोड़ने का कार्य करता है। अमीनो एसिड प्रोटीन का सबसे सूक्ष्मतम इकाई होता है। बात करते हैं लाइपेज। लाइपेज इमल्सीकृत वसा जो थी, अब फैट जो टूट के आ रही थी इमल्सीकृत वसा बन गई थी, ग्लोबुल्स बन गए थे, छोटे छोटे गोले बन गए थे, उनको ग्लिसरीन में और फैटी एसिड में बदल देता है। कौन? लाइपेज। लाइपेज जो होता है वो फैट जो होती है, वसा होती है, वसा का क्या करता है? पाचन करता है और उसको इमल्सीकृत वसा को किस में बदलने का कार्य करेगा? ये करेगा ग्लिसरीन के अंदर और उसके साथ फैटी एसिड, फैटी एसिड के अंदर बदलने का कार्य करता है। नेक्स्ट बात करते हैं एमाइलेज। एमाइलेज जो होता है भोजन के अंदर जो मंड होता है यानी स्टार्च होते हैं उसको घुलनशील शर्करा में परिवर्तित करने का कार्य करती है। एमाइलेज का हमने पहले भी पढ़ा था, मुख के अंदर भी मिल रही थी। बात करते हैं आंत्र रस। आंत्र रस जो होता है वो छोटी आंत से स्रावित होता है। हमने यहाँ पे क्या क्या पढ़ लिया दोस्तों? हमने पढ़ लिया है यहाँ पे पित्तरस को पढ़ लिया है, उसके बाद हमने जठ, उससे पहले जठरस को पढ़ा था और अब हमने अग्नाशयी रस को पढ़ा था। तो अब बात करते हैं आंत्र रस के बारे में। इंटेस्टाइनल जूस, इसकी प्रकृति क्या होती है? इंटेस्टाइनल जूस भी क्षारीय प्रकृति के होते हैं, क्योंकि जो छोटी आंत के अंदर रहेगा वो सभी क्षारीय प्रकृति के रहेंगे। तो इंटेस्टाइनल जूस भी क्षारीय प्रकृति के होते हैं। पीएच इसकी आठ होती है। स्वस्थ मनुष्य में प्रतिदिन कितना आंत्र रस स्रावित होता है? तो लगभग दो लीटर स्वस्थ मनुष्य जो रहेगा उसके अंदर पित्र सॉरी जो आंत्रीय रस होता है वो स्रावित होगा ही होगा। भोजन का पूर्ण पाचन कहाँ पे होता है? क्वेश्चन इसको कई बार पूछ लेता है कि भोजन का पूर्ण पाचन स्थल कौन सा है। इसमें छोटी आंत भी ऑप्शन में दिया जाता है, आमाशय भी ऑप्शन में दिया जाता है और बड़ी आंत भी ऑप्शन में दिया जाता है। मोस्टली बच्चे बड़ी आंत में कर देते हैं, लेकिन पूर्ण पाचन तो क्या हो जाता है, छोटी आंत में हो जाता है। आमाशय जो बड़ी आंत होती है, बड़ी आंत में तो भोजन जो वेस्टेज प्रोडक्ट होते हैं वो रिलीज होते हैं उससे आगे, तो पूर्ण पाचन होता है और एब्जॉर्प्शन भी क्या हो जाता है, छोटी आंत के अंदर हो जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं आंत्ररस में उपस्थित जो प्रमुख एंजाइम है वो कौन कौन सा। पहला आता है इसमें इरेप्सिन। इरेप्सिन जो कार्य होता है वो क्या करता है, जो रिमेनिंग प्रोटीन है, शेष प्रोटीन है और पेप्टोन है, उनको एमिनो अम्ल में बदल देता है। जो कि सारा काम जो है प्रोटीन का जो बचा हुआ काम है वो यहाँ पे हो रहा है। तो हम ये कह सकते हैं कि शेष जो प्रोटीन बच गई उसको और पेप्टोन को अमीनो एसिड में बदल देगा कौन, इरेप्सिन। और माल्टेज जो है, माल्टेज माल्टोज जो शर्करा थी उसको ग्लूकोज में बदलने का कार्य करेगा। माल्टोज जो शर्करा थी, माल्टोज शर्करा कौन सी थी, जो मंड से, मंड जो थी, मंड से यानी स्टार्च से हमने माल्टोज में बदला था, किसके, एमाइलेज की सहायता से। और एमाइलेज से, एमाइलेज के बाद जो माल्टोज शर्करा बन गई थी उसको माल्टेज की सहायता से शर्करा यानी ग्लूकोज में परिवर्तित कर दिया जाता है।
बात करते हैं सुक्रोज की। सुक्रोज जो होता है, ये सुक्रोज जो होता है वो ग्लूकोज व फ्रैक्टोज में परिवर्तित करता है। सुक्रोज, सुक्रोज नहीं है, सॉरी सुक्रेज है ये, सुक्रेज। सुक्रेज सुक्रोज को, सुक्रोज एक शर्करा का रूप होता है और ये सुक्रोज को क्या करता है, ग्लूकोज में फ्रैक्टोज में परिवर्तित करने का काम करता है। ग्लूकोज और फ्रैक्टोज जो होते हैं ये भी फ्रैक्टोज बस कार्बोहाइड्रेट की ही इकाई होती है। बात करते हैं लैक्टेज। लैक्टेज एंजाइम जो होता है वो लैक्टेज एंजाइम क्या करेगा, लैक्टोज को ग्लूकोज व गैलेक्टोज में बदलने का कार्य करेगा। लैक्टेज एंजाइम जो होता है वो लैक्टोज को ग्लूकोज में और गैलेक्टोज में बदलने का कार्य करेगा। लाइपेज एंजाइम जो होता है, लाइपेज एंजाइम क्या करेगा, इमल्सीकृत वसाओं को ग्लिसरीन व फैटी एसिड में परिवर्तित करने का कार्य करेगा। जो इमल्सीकृत वसा थी उसको ग्लिसरीन में और उसके साथ साथ फैटी एसिड में ट्रांसफर करता है। ये यहाँ पे प्रोटीन का पाचन हो चुका है, ग्लूकोज का पाचन हो चुका है और वसा का भी पाचन हो चुका है। बात करते हैं बिना पचा काइम छोटी आंत से कहाँ पहुंचता है, तो बिना पचा हुआ जो भोजन है, अब शेष जो पचा हुआ अपचित भोजन है वो कहाँ पहुंच जाएगा, बड़ी आंत के अंदर पहुंच जाता है। मानव शरीर की, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि हमने अभी पढ़ी भी, अभी अभी पढ़ी थी, कौन सी है, यकृत है, लीवर है। ये मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। यकृत का वजन कितना होता है, तो यकृत का वजन जो होता है वो लगभग कितना होता है, 1.5 से 2 केजी के आसपास होता है, यानी 1.5 केजी से 2 केजी के आसपास होता है। नेक्स्ट बात करते हैं यकृत का रंग किस प्रकार का रहेगा, तो यकृत जो होता है वो दूसरे रंग का होता है। पित्त का पक्वाशय में गिरना कौन सी क्रिया कहलाती है, ये प्रतिवर्ती क्रिया है, रिफ्लेक्सी क्रिया है, रिफ्लेक्सी एक्शन होते हैं। प्रतिवर्ती क्रिया आपको जब हम तंत्रिका तंत्र पढ़ाएंगे तो उसमें मैं समझाऊंगा आपको किस प्रकार की क्रिया होती है। तो पित्त का जो पक्वाशय में गिरना होता है रिफ्लेक्स क्रिया होती है, ऑटोमेटिकली गिरता है। यकृत द्वारा, यकृत द्वारा स्रावित पित्तरस का संचय कहाँ होता है, तो यकृत द्वारा जो पित्तरस स्रावित होगा उसका स्टोरेज जो होता है, संग्रहण होता है, वो पित्ताशय के अंदर यानी गॉल ब्लैडर के अंदर होता है। नेक्स्ट होता है पित्ताशय में उपस्थित स्टोन। पित्ताशय में उपस्थित स्टोन यानी कि किडनी जो सॉरी पथरी जिसको बोलते हैं, वो किसका पाचन प्रभावित होता है, तो पित्ताशय के अंदर अगर कोई पथरी वगैरह या स्टोन है तो उससे वसा का पाचन जो है वो बिल्कुल प्रभावित होगा, क्योंकि पित्ताशय क्या करता है, पित्ताशय में पित्तरस स्टोर होता है, अगर उस वहां पे किडनी वगैरह स्टोर है तो पित्तरस है वो छोटी आंत में नहीं जा पाएगा। ठीक है, तो बात करते हैं यकृत के प्रमुख कार्य क्या है। यकृत के प्रमुख कार्य क्या है, तो ये क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन व वसा के उपापचय में सक्रिय रूप से भाग लेता है। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा के पाचन में सक्रिय रूप से एक्टिवेट होकर पार्टिसिपेट करता है।
यह कार्बोहाइड्रेट उपापचय के अंतर्गत ग्लाइकोजन का निर्माण व संचयन करता है। कार्बोहाइड्रेट का जो उपापचय होता है तो ग्लाइकोजन प्रोटीन, ग्लाइकोजन प्रोटीन से तात्पर्य होता है जो हमारे पास ग्लूकोज एक्स्ट्रा है, जो बचा हुआ ग्लूकोज है उसको ग्लाइकोजन वसा के रूप में स्टोर करता है और जो इस प्रकार से फैटी एसिड सॉरी फैटी लीवर बन, बनने वाली घटनाओं को आपने सुना होगा वो ग्लाइकोजन के अधिक जमा होने के कारण होती है। तो भोजन में वसा की कमी होने पर कार्बोहाइड्रेट के कुछ भाग को वसा में परिवर्तित कर दिया जाता है। जब कभी भी हम भोजन करते हैं या फास्ट वगैरह करते हैं तो जब वसा की कमी भोजन में लगातार होती रहती है तो ये जो ग्लाइकोजन होता है ना ये वापस कन्वर्ट कर दिया जाता है किसमें, कार्बोहाइड्रेट में, और कार्बोहाइड्रेट से वसा में ट्रांसफर कर दिया जाता है। यह अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित कर देता है। अमोनिया जो होता है उसको यूरिया में परिवर्तित करने का कार्य भी पित्तरस करता है। ये विषैले पदार्थों को अविषैले यौगिकों में परिवर्तित कर देता है। अमोनिया जो होता है ना एक बहुत ही खतरनाक पदार्थ होता है, अगर ये डायरेक्ट यूरिन में आएगा ना तो बहुत बहुत खतरनाक टॉक्सिक होता है, ठीक है। तो इसको लीवर क्या करता है, ये यूरिया में इसको ट्रांसफर करता है। तो यानी बहुत विषैले पदार्थों को अविषैले पदार्थों में कन्वर्ट करके बाहर रिलीज किया जाता है इसको। नेक्स्ट आता है कि मानव शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर कहाँ भंडारित रहता है। तो जस्ट अभी हमने बताया है यह यकृत के अंदर जो होता है स्टोर होता है। ग्लूकोज जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज है उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है ग्लाइकोजन में, जिसके कारण फैटी लीवर बनता है। सो नेक्स्ट बात करते हैं यकृत व मांसपेशियों में ऊर्जा किस रूप में जमा रहेगी। तो यकृत और मांसपेशियों में जो ऊर्जा है वो फैट के रूप में जमा रहेगी और वो फैट होती है यहाँ पे ग्लाइकोजन के रूप में। सो नेक्स्ट बात करते हैं मानव शरीर की दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है। तो पहली तो हमने बात की यकृत है, उसके दूसरे नंबर पे आती है अग्नाशय यानी पैनक्रियाज। नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया, कौन सी ग्रंथि बहिस्रावी अंतःस्रावी दोनों तरह के कार्य करती है। तो ये हमारी है अग्नाशय ग्रंथि, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बहिस्रावी ग्रंथियां कौन सी होती है और अंतःस्रावी ग्रंथियां कौन सी होती है। बहिस्रावी ग्रंथियां वो होती हैं जो रुधिर में अपना जो भी एंजाइम या हार्मोन्स वगैरह तो वो डायरेक्टली ना मिला के जिस भी पर्टिकुलर ऑर्गन तक पहुंचाना तो उसमें नलिकाओं के द्वारा पहुंचाती है, मतलब अपनी उनकी स्पेशली ट्यूब होती है। बट अंतःस्रावी ग्रंथियां कौन कौन सी होती है, जिनको एंडोक्राइन भी बोला जाता है, वो अपने जो भी सेक्रेशन होता है, जूसेज होते हैं, एंजाइम होते हैं या हार्मोन्स होते हैं, उनको डायरेक्टली ब्लड के अंदर, रुधिर के अंदर डाल देती हैं और उसके बाद वो टारगेटेड जो भी लक्षित उनका अंग होता है, टारगेटेड ऑर्गन होता है, उसके पास से पहुंचती हैं। तो ये बहिस्रावी और अंतःस्रावी की परिभाषा थी। अग्नाशय जो ग्रंथि है वो दोनों प्रकार की है, यानी बहिस्रावी का भी कार्य करती है और अंतःस्रावी का भी कार्य करती है। नेक्स्ट बात करते हैं किसे अंतःस्रावी यानी नलिका विहीन व बहिस्रावी या नलिका युक्त दोनों ग्रंथियां कहते हैं, तो ये अग्नाशय ग्रंथि को कहते हैं। अग्नाशयी रस जिसको क्लोम रस कहते हैं, पैनक्रियाटिक जूस भी कहते हैं, कहाँ स्रावण होता है, तो अग्नाशय रस अग्नाशय से ही स्रावित होता है। बात करते हैं लैंगरहैंस का द्वीपिका, लैंगरहैंस की द्वीपिका यानी आइसलेट ऑफ द लैंगरहैंस किसे कहते हैं, तो ये अग्नाशय को ही कहते हैं। लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं किसमें होती हैं, अग्नाशय में के अग्नाशय के अंदर ही होती है।
लैंगरहैंस की द्वीपिका के विभिन्न कोशिकाओं से स्रावित प्रमुख हार्मोन है। तो लैंगरहैंस की द्वीपिका से तीन प्रकार के हार्मोन स्रावित होते हैं। अल्फा कोशिका होती है एक तो, एक बीटा कोशिका होती है, एक गामा कोशिका होती है। तो अल्फा कोशिका से जो स्रावित होने वाला है हार्मोन वो है ग्लूकागोन, ग्लूकेगोन। और उसके बाद बीटा कोशिका जो होती है, बीटा कोशिका से होता है इंसुलिन हार्मोन स्रावित। कौन सा हार्मोन होता है? इंसुलिन होता है। और जो गामा कोशिका होती है, गामा कोशिका से जो हार्मोन स्रावित होता है वो होता है सोमेस्टोस्टेन, सोमेस्टोस्टेटिन। सो बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट कह रहा है कि इसमें इंसुलिन हार्मोन का, इंसुलिन हार्मोन जो होता है वो किसका निर्धारण करता है? तो इंसुलिन हार्मोन जो होता है वो रक्त के अंदर जो शर्करा है, रक्त के अंदर जो भी शर्करा है उसका क्या करता है, शुगर जो है उसका क्या करता है, कंट्रोल करता है, निर्धारण करता है। यानी अगर आपके रक्त के अंदर शर्करा बढ़ेगी तो इंसुलिन हार्मोन उसको तुरंत बैलेंस यानी संतुलित ला देगा। अब बात करते हैं इंसुलिन के अल्प स्रवण से कौन सा रोग उत्पन्न होता है। तो जैसे कि आप सबको बताया कि आपने शुगर का नाम सुन रखा होगा, एक बीमारी है शुगर, लेकिन शुगर एक बीमारी नहीं है, शुगर तो हमारे ब्लड के अंदर उपस्थित होता है। मधुमेह यानी डायबिटीज एक बीमारी है जो इंसुलिन की कमी के कारण होती है। ध्यान रखेंगे, मधुमेह जो है वो किसके कमी के कारण होती है? इंसुलिन की कमी के कारण होती है दोस्तों, इंसुलिन की कमी से होती है। बात करते हैं पूर्ण पाचक रस किसे कहते हैं। तो पूर्ण पाचक रस होता है वो अग्नाशयी रस होता है, क्योंकि इस रस के कारण प्रोटीन, वसा और कार्बोहाइड्रेट तीनों चीजों का पाचन होता है, तो अग्नाशयी रस को पूर्ण पाचक रस भी कहा जाता है। बात करते हैं नेक्स्ट की। नेक्स्ट आपने एक ये थंबनेल सा लगा रखा है मैंने, और इसको समझेंगे, बहुत बेटर है, बहुत अच्छा से समझाने की कोशिश कर रखी है इसने। कह रहा है कि ग्लूकोज, ग्लूकोज अगर आपका बढ़ रहा है, ग्लूकोज बढ़ रहा है तो इंसुलिन है ना, इंसुलिन, इंसुलिन पैदा होगा। कहेगा इंसुलिन क्या करेगा, इंसुलिन पैदा हो जाएगा, ग्लूकोज बढ़ रहा है तो इंसुलिन पैदा होगा और वो क्या करेगा, इसको रिड्यूस करेगा। और ये कहां से होगा, कह रहा है कि you did beta use up the glucose. बेटा, बेटा का मतलब बीटा कोशिकाएं और ग्लूकोज को क्या मारेंगी, डाउन मार देंगी। That's clear. बात करते हैं अगर ग्लूकोज डाउन हो गया है, ग्लूकोज डाउन हो गया है तो अल्फा कोशिकाएं आएंगी, अल्फा क्या करेंगी, ग्लूकागोन, ग्लूकोज को बढ़ा देंगी। That's it, समझ में आ गया होगा। तो ग्लूकोज को बढ़ाने, रक्त के अंदर शर्करा की मात्रा बढ़ाने के लिए, ग्लूका ग्लूकोज को बढ़ाने के लिए क्या करती हैं, ग्लूकागोन एक्टिवेट होती हैं, और ग्लूकोज की मात्रा बढ़ी हुई है उसको कम करने के लिए इंसुलिन स्रावित होती हैं। That's it. आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। तो आपके प्यारे प्यारे लाइक की मेरे को बिल्कुल इंतजार रहेगा, और जो वीडियो के बारे में आपको जो भी इंक्वायरी होती है वो तुरंत आप मेरे को मैसेज में आप बताएंगे तो मैं तुरंत उसका रिप्लाई करूंगा। सो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।